kanor मामला जनता सेना उच्चाधिकारियों से करेगी भ्रष्टाचार की जांच की मांग। kanor पार्षदों ने कहा सामाजिक नहीं भ्रष्टाचार का मुद्दा। उदयपुर, जनता सेना राजस्थान का प्रतिनिधि मंडल kanor पालिका शहरी नरेगा के जेटीए कार्मिक मारपीट मामले में उच्चाधिकारियों से मिलकर भ्रष्टाचार की जांच करके दोषियों पर कार्रवाई की मांग करेगा। वहीं इस मुद्दे को सामाजिक मुद्दे के बजाय भ्रष्टाचार का मुद्दा बताया। जनता सेना kanor मंडल अध्यक्ष मनोहर सिंह चौहान की अध्यक्षता में जनता सेना पार्षदों सहित पदाधिकारियों की शनिवार को Bhinder राजमहल में बैठक हुई, जिसमें सभी पदाधिकारियों ने कहा कि kanor नगर पालिका में कांग्रेस ने जमकर भ्रष्टाचार फैला रखा है। कांग्रेस पार्षद पति अल्ताफ बागवान ने पूर्व में नगर पालिका के पेड़ बेचकर लाखों का भ्रष्टाचार किया। अब मनमाने ढंग से शहरी नरेगा योजना में फर्जी बिल बनाकर जेटीए पर दबाव बनाकर हस्ताक्षर करने का प्रयास किया और ऐसा नहीं करने पर कार्मिक के साथ मारपीट की, जिस पर स्थानीय लोगों ने नगर पालिका का घेराव किया, जिस पर प्रशासन ने उसको डिटेन किया था, लेकिन कांग्रेस विधायक ने प्रशासन पर दबाव बनाकर तुरंत छुड़वा दिया, जिसकी जनता सेना भर्त्सना करती है। इसी विषय को लेकर जनता सेना संरक्षक व पूर्व विधायक रणधीर सिंह Bhinder के नेतृत्व में प्रतिनिधि मंडल सोमवार को उदयपुर संभागीय आयुक्त, जिलाधीश, पुलिस महानिदेशक, पुलिस अधीक्षक, उप निदेशक, स्थानीय निकाय व भ्रष्टाचार निरोधक ब्यूरो के अधिकारियों से मिलकर जल्द से जल्द कार्रवाई का दबाव बनाएंगे। साथ ही ये मामला व्यक्तिगत भ्रष्टाचार का है, इसको सामाजिक नहीं बनाना चाहते हैं, इसलिए रविवार को kanor में घोषित घेराव में जनता सेना भाग नहीं लेगी। बैठक में महामंत्री मनोज वोहरा, रमेश लक्षकार, युवा मोर्चा अध्यक्ष मुकेश लक्षकार, kanor पालिका पार्षद पारस नागौरी, भवानी सिंह चौहान, प्रकाश लक्षकार, राजकुमारी कामरिया, प्रेम कुंवर चौहान आदि उपस्थित रहे। संचालन महामंत्री मनोज वोहरा ने किया।